अक्सर देखा जाता है कि बारिश के मौसम में भी बारिश नहीं होती, जिसकी वजह से पूरी की पूरी फसल तबाह हो जाती है। ऐसे में सरकार को और साथ ही देश के किसानों को बहुत बड़ा नुकसान भुगतना पड़ता है। इन सभी कारणों की वजह से कृत्रिम वर्षा यानी कि आर्टिफिशियल वर्षा का उपाय ढूंढ निकाला गया है। अब सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि कृत्रिम वर्षा किसे कहते हैं। फसल को अच्छा बनाने के लिए और किसानों को कर्ज से उबारने के लिए कृत्रिम बारिश की जाती है, जो कि एक झूठ मूठ की बारिश होती है, जो भगवान के बनाए हुए बादलों की मदद से नहीं होती है। यह एक पूरी तरह मानव निर्मित गतिविधि है, जिसे कृत्रिम वर्षा या क्लाउड सीडिंग भी कहते हैं। समुद्र और नदियों का पानी सूरज की गर्मी से भाप या गर्म हवा बनकर ऊपर उठ जाता है और बादल बन जाता है। ये बादल जब ठंडे जलवायु से जाकर मिल जाते हैं तो इसके अंदर जमा पानी भारी हो जाने से नीचे गिरने लगता है, जिसको हम बारिश कहते हैं। यानी कि जब गर्म नम हवा ठंडे और उच्च दबाव वाली जलवायु से मिलती है तब बारिश होती है। इसे समझने का एक तरीका यह भी है कि आमतौर पर प्राकृतिक रूप से वर्षा तब होती है जब सूरज की गर्मी बहुत ज्यादा हो जाती है और हवा भी गर्म होने लगती है और धीरे धीरे हल्की हो जाती है। हवा हल्की होने के बाद ऊपर उठती है और हवा का दबाव कम हो जाता है, जिसकी वजह से आसमान की एक ऊंचाई पर पहुंचने के बाद वह धीरे धीरे ठंडी होने लगती है। ठंडी हवाओं के झोंकों से हवा में नमी बढ़ जाती है और उसमें मौजूद नमी बारिश की बूंदें बनकर हवा में लटकने लगते हैं, जो बारिश के रूप में नीचे गिरना शुरू हो जाते हैं, जिसे हम सामान्य वर्षा कहते हैं। कुछ इसी प्रक्रिया को मानव निर्मित परिस्थितियों के द्वारा अपनाया जाता है और कृत्रिम वर्षा की जाती है। चीन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, रूस, इजराइल, यूएई जैसे कई देशों में कृत्रिम बारिश को अपना लिया गया है और ये देश अन्य देशों को भी कृत्रिम बारिश करने की तकनीक में सहयोग दे रहे हैं। वहीं अगर चीन की बात की जाए तो चीन इस तकनीक का कई बार इस्तेमाल कर चुका है। कृत्रिम बारिश के जरिए चीन की राजधानी बीजिंग सहित कई सूखाग्रस्त इलाकों में बारिश की मात्रा बढ़ाई गई है। इतना ही नहीं, चीन ने 2008 के ओलंपिक खेलों के ठीक पहले बीजिंग में कृत्रिम बारिश का इस्तेमाल किया था। बीजिंग ओलंपिक उद्घाटन समारोह के दौरान बारिश होने की संभावना को देखते हुए कई सारी मिसाइलों के जरिए आयोजन स्थल से दूर सिल्वर आयोडाइड क्रिस्टल का छिड़काव बादलों पर किया गया था, जिसकी वजह से बारिश आयोजन स्थल तक पहुंचने से पहले नजदीकी इलाकों में हो गई और चीन ने ओलंपिक उद्घाटन का कार्यक्रम सफलतापूर्वक कर लिया। आने वाले समय को देखते हुए यह साफ नजर आ रहा है कि कृत्रिम बारिश का इस्तेमाल धीरे धीरे बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज्यादा बढ़ रही है, इसलिए वैज्ञानिकों का यह दावा है कि आने वाले भविष्य में बाढ़ या सूखे से निपटने के लिए कृत्रिम बारिश एक बेहतर हथियार के रूप में काम कर सकता है। हालांकि कृत्रिम बारिश के दुष्प्रभाव भी बहुत ज्यादा है, जिनको देखते हुए इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा आपदा पड़ने पर ही किया जा सकता है। कृत्रिम बारिश का इस्तेमाल सूखाग्रस्त से निपटने के साथ साथ हवा में मौजूद प्रदूषण को कम करने के लिए किया जाता है। कृत्रिम बारिश करवाकर हवा में फैले जहरीले धुएं को खत्म किया जा सकता है।